बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी 2024-25 के पहले टेस्ट मुकाबले यानी पर्थ टेस्ट मुकाबले में टीम इंडिया ने बाजी मार ली। 295 रन से मुकाबला अपने नाम कर लिया। पर्थ टेस्ट मुकाबले में एक तरफा भारत का बोलबाला रहा। रोहित शर्मा के एब्सेंस में जसप्रीत बुमराह ने कमान संभाली और बेहतरीन तरीके से विकेट चटकाकर सभी को चौकन्ना कर दिया। विदाउट रविंद्र जडेजा, विदाउट अश्विन, रोहित शर्मा, शुभमन गिल, इन सब के अलावा जो हमारी युवा टीम थी और साथ साथ जो एक्सपीरियंस्ड खिलाड़ी का मिक्सचर था वो काम कर गया। इस पर्थ टेस्ट मुकाबले में विराट कोहली के शतकों का सूखा टेस्ट क्रिकेट में ये भी हमने देख लिया, शतकों का सूखा खत्म हो गया। पर्थ टेस्ट मुकाबले में विराट कोहली ने शतक जड़ दिया। लेकिन शतक जड़ने के बाद रवि शास्त्री जो कि कमेंट्री पैनल का हिस्सा थे, उन्होंने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा किस्सा सुनाया है। अब वो हमको काफी टाइम पीछे यानी लगभग 10 साल पीछे ले गए, 2014 के अराउंड की ये बात है। उस टाइम पे बॉक्सिंग डे टेस्ट मुकाबले में विराट कोहली ने जब शतक लगाया था अनुष्का शर्मा को इसी तरीके से फ्लाइंग किस उन्होंने डिलीवर करी थी जिस तरीके से उन्होंने इस मैच में करी। तो इससे रवि शास्त्री को एक किस्सा याद आया कि 2014 में जब विराट और अनुष्का डेट कर रहे थे, शादी नहीं हुई थी, सिर्फ डेट कर रहे थे, उस दौरान विराट कोहली ने शास्त्री जी से रिक्वेस्ट करी थी कि मैं अनुष्का शर्मा को अपने साथ टूर पे लेके आना चाहता हूं। तो शास्त्री जी ने कहा था बिल्कुल लेके आइए। तो विराट कोहली ने कहा था लेकिन बोर्ड इसकी रजामंदी नहीं दे रहा, अलाउ नहीं कर रहा है, क्योंकि उस टाइम पे BCCI थोड़े से स्ट्रिक्ट हुआ करती थी। उन्होंने कह दिया था कि सिर्फ वाइफ्स अलाउड है, जिसको आप डेट कर रहे हैं, आपकी कोई गर्लफ्रेंड है वो अलाउड नहीं है, सिर्फ वाइफ्स ही इस टूर पे, इस दौरे पर आ सकती है। लेकिन विराट कोहली ने रिक्वेस्ट करी शास्त्री जी से कि आप कुछ करिए, तो शास्त्री जी ने फोन घुमाया और शास्त्री जी ने छड़ी घुमाकर BCCI को कन्विंस किया कि आप प्लीज अनुष्का को आने दीजिए। तो अनुष्का उस टाइम पर विराट कोहली को सपोर्ट करने के लिए स्टैंड्स में मौजूद थी। विराट ने शतक लगाया था और इसी तरीके का सेलिब्रेशन किया था जैसा इस बार किया, यानी वो जो फ्लाइंग किस थी दस साल पुरानी वाली, वो दस साल बाद भी फ्लाइंग किस सेम है। उस टाइम पे बस फर्क ये है कि उस टाइम पे वो लोग डेट कर रहे थे, अभी विराट कोहली की पत्नी है अनुष्का शर्मा। तो अनुष्का शर्मा हमेशा से ही विराट की बैकबोन बनके, उनका सहारा बनके, उनका सपोर्ट सिस्टम बनके खड़ी रही हैं। और इस बार भी हमें वही देखने को मिला कि विमेन पावर, संजना गणेशन भी वहां पर थी, विराट कोहली की बीवी अनुष्का शर्मा भी वहां पर थी। टीम इंडिया ने मुकाबला जीत भी लिया, सब हैप्पी हैप्पी, सब खुश खुश हो गया। बट रवि शास्त्री ने ये जो किस्सा सुनाया बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। कमेंट्स करके बताइए ये रवि शास्त्री की ये जो पुरानी ओल्ड टेल्स हम बोलेंगे, पुरानी जो किस्से, पुरानी जो कहानियां हैं, ये आपको कितनी मजेदार लगी।